ताकि मेरे साथ जो लोग बैटे हैं वे भी आपकी बाते सुनना चाहेंगे सबसे पहले तो मैं सभी आपके और आपके सभी साथियों को बदाई देता हूँ एक सुखरूप हम इतने संकट के बाद भी निकल पाएं और मेरे लिए तो बहुत ही खुशी की बात है मैं शब्दों में वरणन भी नहीं कर सकता हूँ कि वरना कुछ भी बुरा हो जाता तो साथ मन को इतनी कैसे समाल पाते कहना कठीन था तिकि ये केदारनाद बाबा की बद्रिनाद बगवान की उक्रुपा रही कि हम सब सोब कुशल आप लोग आए हैं और 16-17 दिन समय कम नहीं होता है आप लोग ने बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई बहुत बड़ी हिम्बत दिखाई और एक दुसरे का होसला बनाए रखा ये सबसी बड़ी बात है क्योंकि ऐसे समय येने रेलवे के डिबे में भी साथ साथ चलते हैं तो कभी तो तू-तू में में हो जाती है लेकिन उसके बावजूद भी आपने इंसारा धैर्य रखा मैं लगातार जानकरिया लेते रहता था मुख्यमंत्री जी से भी लगातार संपक्र में रहता था मेरे पीमों के वेफसर बहाँ करके बैठे थे तो जानकरिया रहते थी लेकिन चिंता तो कम होती नहीं है जानकरियों से तो समादान तो होता नहीं है लेकिन मैं सक्ष मुझ में आपके माध्यम से वहां जितने भी हमारे समिक साथ ही निकलकर कर आए है सब को और उनके परिवार का पुन्य भी काम आया है ताकि इस संकड़ की गड़ी से बाहर निकल करके आए है आप कुछ करना चाहेंगे जी सर मैं कुछ करना चाहूंगा सर महां बताईए मैं का रहा हूं कि सर हम लोग आज का दिन लेके सर अठारा दिन तक तनन में हम लोग सब खासाता सर लेकिन हम लोग को एक दिन में कुछ ऐसा एहसा नहीं हुआ कि हम लोग कुछ ऐसी कमजोरी हो रही है या कुछ ऐसा घबराहत हो रहा है ऐसा कुछ नहीं हो कि सर हम लोग 41 मॉंबर्स थे सर ऑर अधर-अधर एस्ट, अश्टरसतेशतेशा है सेर, लगिन अश्टि कोई बात नहीं हम लोग कुछ सब भाई देशं के रते थे सर, किसी कोई भी कुछ हो तो हम लोग एक साथ रते थे कुछ भी प्रोभलो होने से strach कोई दिक्कत नहीं था खाना आता था, खाना भी सरम रिद्ग उन खाने के बार के सब एक जग़ा बें हम एक खाते थे थे और रात में खाना खाने के बाद में ज यतने भी हमारे आजमी थे सब आता हूँ कि चलो एक बार डालते हें तरफ टनल का जो हमारा लेंध है सर थाइ मिटर हो गया सर ठीक एए? सबसे सुक्रिया अदा करेंगे सर उत्रक्षंट सरकार की सर जिसने हमारे साथ इतना अच्छा वेवार किया सर. और हमारे माननीय मुख्र मंतरी धामी साहब हमसे बराबर कॉंटेक्ट करते थे सर उनका भी बहुत बहुत सुक्रियादा करेंगे सर तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं